Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. काफ़ी दिनों के बाद आज यहाँ पर हम कंटेंट अपलोड कर रहे हैं, कुछ कारण थे जिसमें बिजी थे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे ओईएस के पब्लिक रिलीज से रिलेटेड। यहाँ पर मेटामास्क और ट्रस्ट वॉलेट से रिलेटेड भी अपडेट है। स्लाइड पे आप देख ही पा रहे होंगे कि यहाँ पर आज ओईएस की पब्लिक रिलीज से रिलेटेड ही हम डिस्कशन करने वाले हैं। क्या बेनिफिट रहेंगे यूजर्स के लिए, क्या बेनिफिट रहेंगे कंपनी के लिए, क्या बेनिफिट, जैसे हम तो एक यूज़र एंड की तरफ से ही बात करेंगे तो हमारा किस तरीके से यहाँ पर बेनिफिट होने वाला है, उसी चीज़ों का आज हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो चलिए वीडियो की नेक्स्ट स्लाइड पर बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि मेटामास्क और ट्रस्ट वॉलेट का क्या टाई अप हुआ है। तो मेटामास्क और ट्रस्ट वॉलेट ने अभी फ़िलहाल में VISA Debit Card के साथ टाई अप किया है। अगर आप VISA Debit Card के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं रखते हैं तो आपको बता दूं, आप जो अपना एटीएम यूज़ करते हैं बैंकों में, तो मोस्ट ऑफ the cases में आपका बैंक का एटीएम कार्ड जो है वो वीज़ा का ही होता है। आपके पास VISA Debit Card ही होता है, चाहे वो एसबीआई बैंक हो, चाहे वो एचडीएफसी, आईसीआईसीआई जैसे बैंक हो, सभी में ज़्यादातर VISA Debit Card ही होता है। तो VISA Debit Card का अभी ट्रस्ट वॉलेट और मेटामास्क जैसे Cryptocurrency वॉलेट के साथ टाई अप हुआ है। अब आप ऐसे समझिए कि अपने डेबिट कार्ड को यूज़ करके आप अपना Cryptocurrency बैलेंस जो है वो शॉपिंग के लिए या फिर मनी विड्रॉल के लिए यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अभी आपका डेबिट कार्ड आपके बैंक अकाउंट से कनेक्ट रहता है तो अपने डेबिट कार्ड का यूज़ आप कर सकते हैं ऑनलाइन एटीएम से पैसे विड्रॉल करने के लिए या ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने के लिए या फिर शॉपिंग करने के लिए। तो अब आपका VISA Debit Card जो है वो Cryptocurrency वैलेट से भी कनेक्ट हो गया है। तो अब आप अपने क्रिप्टो वैलेट को भी, क्रिप्टो वैलेट के फंड को भी डेबिट कार्ड के थ्रू यूज़ कर सकते हैं शॉपिंग के लिए, विड्रॉल के लिए या फिर आपको जो भी करना है। तो यहाँ पर एक पॉइंट और क्लियर हो जाता है कि अब आपका crypto debit card, crypto fund जो है बिना एक्सचेंज के यूज़ में आ सकता है। यानी कि आपको अपने क्रिप्टो को, बिटकॉइन को, इथीरियम को, ओईएस को दूसरी करेंसी में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली उसको आप यूज़ कर सकते हैं शॉपिंग के लिए। तो ये सेटलमेंट अभी होना शुरू हो जाएगा। अब हम इसको यहाँ पर ओईएस के, ओईएस के टर्म्स में क्यों यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि सभी जानते हैं ओईएस जो है पब्लिक ब्लॉकचेन पर डिप्लॉय हो चुका है। अगर आपका अकाउंट अभी तक डिप्लॉयमेंट नहीं हुआ है तो कर लीजिए, क्योंकि ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अभी 2024 में ही ओईएस के पब्लिक रिलीज का अनाउंसमेंट हो चुका है, यानी कि ओईएस को पब्लिकली रिलीज भी किया जाएगा। जैसे अभी तक आप एक्सचेंज करते हैं केवल डील चेकर के माध्यम से, ओ जो जो डीएसपी पूल है उसको करने के लिए। तो अब ये धीरे धीरे पब्लिक एंड से भी होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि डील सेकर में ही ये इंटीग्रेशन आने वाला है जब आप अपने वन वॉलेट से डायरेक्टली डीएसपी पूल को यूज़ करके ओईएस को एक्सचेंज कर सकते हैं। क्योंकि डिमांड ज़्यादा बढ़ेगी तो ज़्यादा वन की नीड पड़ेगी और उस नीड को जो आम पब्लिक है वो मैनेज कर पाएगी अपने डील सेकर बैकएंड से ही। तो ये ओईएस पब्लिक रिलीज़ होने का अनाउंसमेंट हो चुका है 2024 में, यही इस वीडियो का मेन की पॉइंट है। अब हम चलते हैं अगले स्लाइड पर। यहाँ पर आप देखिए ओईएस का फिएट कन्वर्जन से रिलेटेड अपडेट। जैसा कि अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि ओईएस को मतलब जो दूसरी Cryptocurrency है उनको आप मेटामास्क पर चेक कर सकते हैं, ठीक वैसे ही ओईएस को भी मेटामास्क और ट्रस्ट वॉलेट जैसे या सेफपाल जैसे वॉलेट पर आप यूज़ करेंगे और उस वॉलेट को कनेक्ट करेंगे अपने डेबिट कार्ड से। तो यहाँ पर आपका ओईएस जो है बिना किसी दूसरी क्रिप्टो में कन्वर्ट हुए, बिना किसी फिएट में कन्वर्ट हुए डायरेक्टली यूज़ हो पाएगा ऑनलाइन शॉपिंग के लिए, एटीएम से कैश विड्रॉल करने के लिए और दूसरे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने के लिए। और ट्रांजैक्ट के साथ जो ये इंटीग्रेशन हुआ है जिसने ओईएस को, जिसने वीज़ा को debit card, Visa debit card को ट्रस्ट वॉलेट और मेटामास्क के साथ टाई अप किया है, तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट अपडेट सभी के लिए है। अब हम बात करते हैं कि जैसे हम सभी जानते हैं ओईएस को आप स्टेक भी कर सकते हैं। स्टेकिंग होता है एक प्रोसेस जिसमें आपको जैसे बैंकिंग में होता है फिक्स्ड डिपॉजिट या फिर रिकरिंग डिपॉजिट आरडी या एफडी, तो ठीक वैसा ही यहाँ पर आपको ओईएस के केस में भी हायर इंटरेस्ट रेट मिलते हैं। आप 18 मंथ के लिए शायद 1.8 या 3.2 तक का हायर इंटरेस्ट जनरेट कर सकते हैं। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा रिवॉर्ड पॉइंट सभी के लिए रहेगा। तो यहाँ पर हमने ये 4-5 पॉइंट डिस्कशन करे। आई होप आपको इसमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिसका हमने डिस्कस किया था कि ओईएस 2024 में पब्लिक रिलीज़ होगा, वो काफ़ी इम्पोर्टेंट रहा होगा आपके लिए। तो वीडियो को तो हम फ़िलहाल यहीं पर वाइंड अप करते हैं, लेकिन यहाँ पर कहीं आ, मतलब बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है, उनकी हम लगातार डिस्कशन अब करेंगे। और चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट अपडेट हम तभी डिस्कस करेंगे।